भारत देश आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है और इस साल 15 अगस्त को इसका समापन होने वाला है। इसको भव्य बनाने की तैयारी केंद्र सरकार ने पूरे दमखम से कर लिया है और इसी कड़ी में भारत सरकार ने हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत करने का ऐलान कर दिया है। और अब आपको हम बता रहे हैं कि क्या है हर घर तिरंगा अभियान और कैसे इसे मनाया जाएगा, केंद्र सरकार द्वारा इसमें कितना खर्च किया जाएगा और इससे आपको क्या फायदा होगा। पूरे सिलसिलेवार तरीके से हम आपको बता रहे हैं इसकी पूरी कहानी। उससे पहले नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन, आपके साथ मैं हूं नीलांबर पाठक और कैमरे के पीछे खड़े हैं विशाल। दरअसल भारत इस साल अपनी आजादी के पचहत्तरवें साल को मना रहा है और इस वर्ष को केंद्र सरकार द्वारा आजादी के अमृत महोत्सव का नाम दिया गया है। अब जब देश को आजाद हुए पचहत्तर साल हो गए हैं, देश अपने आजादी के अमृत महोत्सव को मना रहा है और इसका पूरे एक साल बाद जब समापन होने जा रहा है, तब इस मौके का खास बनाना तो लाजमी था, जिसकी तैयारी केंद्र सरकार ने कर ली है, जिसके अंतर्गत केंद्र सरकार द्वारा हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत की गई है। आपको बता दें कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आने वाले 13 से 15 अगस्त के बीच देश के प्रत्येक घर में तिरंगा फहराने का आग्रह किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस आग्रह के पीछे भारत सरकार ने कई तर्क दिए हैं। बताया जा रहा है कि भारत सरकार के मुताबिक इस अभियान के तहत नागरिकों को तिरंगे के साथ रिश्ता और गहरा होगा और देश के नागरिकों में देशभक्ति की भावना पहले से ज्यादा प्रबल होगी। प्रधानमंत्री द्वारा यह अपील इसलिए किया गया है क्योंकि वर्तमान में भारत के नागरिकों का उतना ज्यादा संबंध तिरंगे से नहीं है जितना होना चाहिए। इस पर यदि हम विशेष ध्यान दें तो यह सच भी माना जा सकता है, क्योंकि ज्यादातर यह देखा जा सकता है कि भारत के लोग साल में दो बार ही झंडा फहराते हैं, वो भी केवल 15 अगस्त और 26 जनवरी के दिन ही। केंद्र सरकार ने कहा है कि फिलहाल राष्ट्रीय ध्वज के साथ भारत के नागरिकों का व्यक्तिगत से ज्यादा औपचारिक और संस्थागत रिश्ता है, यानी कि आजादी के इतने साल बाद भी भारत के नागरिक अपने झंडे को किसी विशेष मौके पर ही सम्मान देते हैं। उन मौकों को बीत जाने के बाद उन्हें याद भी नहीं रहता कि झंडे की सलामी भी देनी चाहिए। और इन सब मामले को देखते हुए भारत सरकार को लगता है कि हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत होने के बाद भारत के लोगों के संबंध राष्ट्रीय ध्वज से पहले की अपेक्षा और ज्यादा व्यक्तिगत हो जाएगी। वहीं हर घर तिरंगा अभियान से जुड़े कुछ विवाद भी सामने आए हैं। पहला विवाद जम्मू कश्मीर के एक जिले के शिक्षा विभाग के आदेश से जुड़ा है। बताया जा रहा है कि इस अभियान को सफल बनाने के लिए बडगाम के जोनल एजुकेशन ऑफिसर की तरफ से एक ऑर्डर जारी किया गया था, जिसको लेकर अब वहां के सियासी हलकों में विवाद शुरू हो गया है। पीडीपी की नेता महबूबा मुफ्ती ने इस बारे में ट्वीट करते हुए लिखा कि दुर्भाग्य की बात है कि ऊपर के अधिकारी द्वारा पास किए गए तिरंगा फहराने के आदेश को खमियाजा छोटे पद पर तैनात अधिकारी को भुगतना पड़ रहा है, जिसमें बच्चों को हर घर तिरंगा कंप्लेंट के साथ तिरंगा ध्वज खरीदने का आदेश किया गया है। इस अभियान के तहत पूरे देश में तकरीबन 20 करोड़ झंडा फहराने का लक्ष्य रखा गया है और एक झंडे की कीमत नौ रुपए से लेकर के 21 रुपए तक रखी गई है। लेकिन बड़ी समस्या ये है कि Confederation of All India Traders के मुताबिक भारत में फिलहाल चार करोड़ झंडे ही उपलब्ध हैं, यानी कि बाकी के झंडों का ऑर्डर राज्य सरकार चाहे तो केंद्र सरकार या राज्य की जरूरत के हिसाब से कुल झंडों की मांग कर सकती हैं या फिर अपनी तरफ से झंडों का इंतजाम कर सकती हैं। वहीं बात यदि हम केंद्र सरकार द्वारा खर्च किए गए राशि की करें तो अभी तक यह जानकारी बाहर नहीं आ पाई है कि केंद्र ने हर घर तिरंगा अभियान के लिए कितना पैसा खर्च किया है। कैसी लगी आपको यह हमारी रिपोर्ट कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यदि आप इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो और वीडियो को लाइक कर लें, और यदि Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।